इस अब तु कुछ-कुछ चीज बता दिये थे कि दांत दखिए दो टाइप का होता है एक होता है दूद का दांत ठेक है एक होता आकल का दाथ तो दूद का दांत के बारे में बता है इसकी संख्या कितने होती है 20 वती और आकल का दाथ का 32 होता है ना कितना बताएं थे 32 है ना देखिए दांत जो बता रहे है ना ध्यान से सुनिये का दांत दांत होता है चार परकार का ठीक है कितना परकार का दांत होता है चार परकार का ध्यान सुनिये का दांत जो है यह कितना परकार का बताएं चार पर तोड़ा समझना इसको ठीक है तो शबसे पहले जो आप लोगों पिछला क्लास बताएं थे कि दातों का अध्या क्या कहलाता है अध्यार्या bishop सबसे पहले का इंसीजर क्या बता रहें इसको बोलते हैं आपका हिंदी में क्या बलते हैं इसका कितनी होती है थीक है तो चार गो उबर चार गो निचे टोटल कितना हो जाएगा आठोग चार उपर अर चार निचे आगे का जो दान दिखता ड़े ध्यान्सुनना जैसे इसे 15 Siz अब होआ रे अभवत तो आगे का जो आपका दान जो दिखता है ध्यान Wash ठीक है यह वाला इसको क्या बोलते हैं तो क्रिंतक बोलते हैं ठीक है आगे का जो चार को दिखाई देता है ना चार उपर और चार नीचे उसको क्या बोलते हैं क्रिंतक और यह जो क्रिंतक बता रहे हैं इसमें देखें को सिर्फ भोजन को काटने का काम करता है क्या करते हैं काटने का काम करता है, क्रिंतक, पदा चर्था तो, नहीं गिरेगा, तो क्रिंतक का काम हम आपको क्या बताएं, तो ये भोजन को काटने का काम करता है, तो ये आपको याद रहना चाहिए, आप देखी क्रिंतक जो है, ये हमारा नोस के सीधे में रहता है, नाक के सीधे में, इ क्या कहा जाता है इसको नोस्तित तो क्रिंतक को बोला जाता है क्यूंकि आपका नाक किसी धामे है बासवाच पार है तो तो दान्थ हम आपको बता रहें कि क्रिंतक बोलेंगे क्रिंतक और क्रिंतक जो हम आपको बताएं इसका काम क्या है भोजन को काटना इस जिर्फ याद रखेगा भोजन को काटने काम करता है कोई दिक्कत नहीं समझ माग गया न और दूसरा चीज को सेन क्या पुछता कि इसकी संख्या कितनी होती है तो तो संक्याज पुछेगा तो आट होता है, चार उपर चार नीचे, किसी को तुटा हुआ तो दिक्कत हो जाएगा, बस समझें, लेकिन चार को उपर और चार को नीचे, है ना, आप देखिए, तो पहला तो हो गया ये क्रिंतक, इस समझ मागिया आप लोग को कोई दिक्कत नह किना आपको हम बता रहे, समझना है किया बोल रहे हूं, आप लोग को पता होगा, ये जो है ना, राक्षास देखें आप लोग, आगे गाचार ना थे, हाँ, ये जो याद रिखेंगा, चार के बाद एक एक फो देखेंगा, फाडने वाला, पदा चैर ना तो, ये जो canine हो होता है ना निकला हुआ होगा तुम लोग आगे तो आगे का जो चार दाथ है उसका जो याद रखिएगा बगल में यह क्या है तो के केनाइन जो है इसको हम लोग क्या बोलते हैं इसको हम लोग बोलते हैं रदनक केनाइन को क्या कहा जता है रदनक याद रहेगा तो पहला क्या हो गिया? क्रिंतक दूसरा क्या हो गिया? रदनक और आपका क्रिंतक जो बताए, इसकी संख्या कितना बताए? आट गो और रदनक की संख्या कितना होगा? कितना हो जाएगा? चार मतलब दो उपर और दो नीचे संख्या कितना हो जाएगा? चार हो जाएगा. समझपार है क्या बोल रहे हैं? उसके बाद देखिए, ये जो केनाईन आप देख रहा है, ये देखिए आपका ठीक आखों का सिधा में होगा. देखिए, जो ये जो मांस फाडने वाला है, ये जो दान्त रहता है, चार कबगल में इसी को रदनक कहा जाता है. बाद समझे क्या बोले? और इसकी संख्या उपर में दोगो रहागा, नीचे में दोगो. देखिए, जो मांस जो खाता है, जैसे सेर हो गया, उसका देखिएगा, दान्त ये सब बहुत लंबा लंबा निकला हो रहाएगा, देखे हैं के ने, देखे हैं आप लोग, बाद समझे, मानव में थोड़ा छोटा रहता है, लेकिन ये किस लिए हैं, तो मांस फाड़ने के लिए हैं, पता चल रहां क्या, बोल रहे हैं, इसको क्या बोलते है, तो रद नक बोलते हैं, जैसे भूद देखा होगा तुम लोग, मूवी में अगरा में नी देखा है, भूद राक्षास, इनौए देखिएगा, उसको कुछ नहीं देखेगा यह दो को दात निकला हुआ देखेगा इसे क्या बोलते हैं तो एक हो गिया आपका कृंटक सिंख्या कितना बताएं तो आठ और रदनक अरे बंद करो उसको अब वह लगा दूगा खोल के लगा तो शाहा लगा दो चार परकार ना जाँ अब जाँ अब गलता भी घर अखेगा घर आखेगा तो खराब हो जाता है तो बहुत दिन रहने तो न देखिए तो पहला हो गया आपका इंसिजर हो गया ठीक है करिंत तक समझ मा गया दूसरा हो गया क्या तो रदनक ठीक और चौथा चार जो है इसको बोलते हैं हम लोग आपका अगरषय वर र्ऩर में इस्वार कि इस वांट आफित emotion य्याइब वह सिधकें रहनाइब चवरनक इसको इंगलिस में बोलते हैं आपका प्री मोलर क्या बोलते हैं इसको इंगलिस में प्री मोलर और प्री मोलर देखें ध्यान दिजेगा क्या बोल रहे हैं ये प्री मोलर मतलब क्या होता है आगर चवरनक याद रिखेंगा मतलब क्या आगे का जो चावाने वाला है आगे का जो चवाने वाला दाथ है, उसको क्या बोलते हैं, तो अग्रचवरनक बोला जाता है, क्या बोला जाता है इसको, अग्रचवरनक, देखिए इसमें समझना है, इसकी संख्या जो है ना, दोनों साइड में आपका दोदो करके होगा, दोनों साइड में ये वाला जो द साइड दो-दो करके मतलब उपर चार पता चर ना तो नीचे भी चार तो टोटल कितना हो जाएगा आठ वो हो जाएगा तो याद रिखेगा अगरा चावरदक की संख्या कितना हो जाएगा आठ और यह किस लिए होता है तो चबाने के लिए होता है तो उपर भी याद रिखे यह जैसे आपका केनाईन हो गया और चार और चार चार आठ हो गया ठीक है आट्ग है रदनक और तीसरा क्या हो गया तो आग्र चावलनक क्रिंतक की संख्या कितना बता है रदनक क्रिंत aspireμ भॉजन कुछ नीन के लिए किसका परयोग के लिए मतलब याद रिखिएगा जैसे इसको आगे का चबाने वाला भाग ऐसे बोल सकते हैं आप से जिससे किसी का दांत खड़ा हो जाता है रीजन क्या बता है बहुत सारा रीजन है उसका ठीक है चोटा बच्चा में जो होता है ना तू ज्यादा तरह आपको चॉकलेट वगरा खाऊगे ना तो दांत अपका सड़ेगा देखिए अभ्यान देजेगा क्या बोल रहे हैं क्या बताएं च वरनठ तो यह जो मोलर बता रहें च बमट दिक देखरिमोलर जो इसने पहले वाल और मोलर तेखिए दोनों का काम क्या है तो स्रिया में भोजन ही चबाना दोनों का क्या national inclusion को बसरति याद रिखेगा जैसे एक भोजन को चबाने वाला आगे का जो दानत होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं तो पीछे वाला क्या होता है तो चबारनक होता है समझ पार हो क्या बोल रहे हैं अब यह जो चवरनक आपको बता रहे हैं देखिए पीछे जो आप लोगों का बड़ा-बड़ा दांत है ना पीछे एकदम लास्ट में देखना तुम लोग पदाचर रहा तो तो इसमें जो बड़ा-बड़ा दांत होता है जिसको आप लोगों सितना और पूछा जाता है कि इसकी संख्या दोनों साइट में देखें थीन-3 फोLE तो जब ढोनों साइट में आपका माली यह 3 इधर बी 3ंट हो गया ठीक है है और इधर भी तीन कितना हो जाएगा स्पार रहे हों तो यादर रखना ही जो हम जो होता है नहीं चवरनक तो चवरनक देख्ए इसमें सब्सक्राइन सब्सक्रात है लेकिन याद रख़एगा मोलर मतलब किया जो चवरनक बोल रहे हैं तो यह चावर्ना की संक्या एक, दो, तीन, तीन तो हैं रहें, कितना है, तीन गो, तो याद रखना यह तीसरा वाला जो है, यह छोटा बच्चा में नहीं रहता है, तो मोलर की संक्या, देखे, दोनों साइड में तीन-तीन रहेगा, उपर नीचे, नीचे छे, पता चर्रा तो तो तीन गोजो हम आपको बता रहा हैं तो याद रिखेगा, कोसिन पुछता है कि मोलर याद रिखेगा, फर्स्ट हो गया, सेकेंड थार्ड, तो कौन सा मोलर छोटा बच्चा में नहीं रहता है, तो क्या टिक करोगे, तीसरा, पता चर्रा किया बुर रहा है, ये कोसिन पुछता है ना, तो इसका भी काम क्या हो गया, तो भोजन को चबाना, और याद रखना, इसको बुद्धी का दात बोला जाता है, क्या बुद्धी का दात, इसको कभी-कभी पुछता है ना, कि बुद्धी का दात कितना साल के बाद निकलेगा, पता चर्रा तो, 18 साल ने 20 साल लगभग 24 साल में आ जाता है कितना साल में आ जा अपका 24 साल में मतलब बहुत ज़हनес का अभी आप लोगसर निकला भी नहीं है बुद्ध का दाट त्म झालने चेपर नहीं आएगा तुम लग भी नहीं है तम क्या बहुत रहा हो है ज्तरवास कर्ता, ठाम अन्यक्राइब करने का है सब्सक्राइब के सब्सकाइब कीरे आगे वह प्द१िकाइब के साथी, बुढह सुनों तो याद रखना रहे हैं हम ध्यान सुनना जल्दी बोलो कितना हो जाएगा अपर चार नीजे चार ठेक यहां उसके बाद दूसरा क्या बताएं तो radnak, Kanine, इसकी संख्या कितना होगा? चार, ठीक है, दोनों साइड में दोडो ना? दोडो करके चार ठोन रहे एpa और आपका आगड चावर नक की संख्या कितना? आगड चावर नक के नाइन की जो आपका थर्ण चवरनक है मतलब थर्ण मोलर जो है ना ये छोटे बच्चो में नहीं पाया जाता है समझ पार है क्या बोल yagd थो याद रखियेगा दाथ जो हम आपको बता रहे हैं इसको भोजन इसका कान क्या है तो भोजन को छोटिक छोटिक टुकडों में तोड़ने का काम करता है मतलब पाचन में भी दात का भी बहुत बड़ा योगदान है है कि नहीं है